हेलो फ्रेंड्स, अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सब बहुत अच्छे होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी बहुत अच्छी हूँ। तो जी आ गई मैं एक नए व्लॉग के साथ, एक नए दिन के साथ। यहाँ दिखा रही थी फ्रिज व्रिज मम्मी का, क्योंकि लग रही थी मुझे बहुत सारी भूख, बहुत सारी भूख तो लग रही थी, लेकिन यहाँ मेरे मतलब का कुछ रखा हुआ नहीं था। इतना मन था कि अल्लाह कुछ मिल जाए खाने के लिए। यहाँ तकरीबन चार बजे का टाइम था, सारे सो रहे थे और मैं फ्रिज खोल के खाना ढूंढ रही थी कि कुछ मिल जाए। कुछ क्या मिलना था, कुछ भी नहीं मिला मुझे। यहाँ मैं सोची थी शायद कोई फ्रूट वगैरह रखा होगा, तो वो भी नहीं रखा था। मैंने कहा लो जी आज मेरी किस्मत ही ख़राब है, कुछ नहीं रखा घर में। राजमा चावल थे, वो मेरा खाने का मन नहीं था। तो यहाँ मुझे ना तोरी की सब्ज़ी मिल गई थी फ्रिज के अंदर। मैंने कहा चलो जी तोरी की सब्ज़ी तो मिली, मेरा गुजारा हो जाएगा। और यहाँ सुबह की रोटी रखी हुई थी। तो मैंने जैसे हमेशा कहा है, मेरे को बासी या बचा हुआ खाना इन सब चीज़ों से कोई एलर्जी नहीं है, मैं सब कुछ खा लेती हूँ। तो वो रोटी रखी हुई थी और वो सब्ज़ी थी और यहाँ पे थोड़ा सा केक रखा हुआ था। मैंने कहा अल्लाह का शुक्र है मेरी भूख का इलाज हो गया, नहीं तो मुझे शायद कुछ मैगी वैगी बनानी पड़ जाती। और अगर मेरी मम्मी की आँख खुल जाती या पापा की, तो वो सोचते यार ये किचन में आज चूहा हुआ तो नहीं घुस गया जो बर्तनों को खड़बड़ खड़बड़ कर रहा है। तो ऊपर फ्रीजर में केक रखा था, नीचे सब्ज़ी और बाहर रोटी रखी हुई थी। मैंने कहा चलो जी इसी से हम लोग अपना खाना खाते हैं और अल्लाह का शुक्र कर लेते हैं बिस्मिल्लाह करके। तो हम खाना खा रहे थे, खाना खा रहे थे नहीं, सिर्फ मैं खा रही थी यहाँ पे खाना। और नेक्स्ट डे जब मम्मी अपने ऑफिस से आई थी तो यहाँ नोनू के लिए स्लीपर लेकर आई थी। नोनू के तो भाई पूछो ही मत, उसके तो मज़े ही मज़े हैं और अल्लाह का शुक्र है ऐसे ही उसके मज़े रहें हमेशा। आपको पता है ददियाल में ननियाल में अकेला है ना, इसी वजह से उसको लाड प्यार ज़्यादा मिलता है। और दिन के बाद कोई मैंने वीडियो वगैरह नहीं बनाई थी, क्या बनाती मम्मी के घर के, आपने देख रखी थी। मैंने कहा चलो छोड़ो। फिर हम लोग ना यहाँ पर आ गए थे मार्केट में। तो मैं यहाँ स्लीपर देख रही थी तो मेरी सबसे छोटी वाली ने फ़ोन छीन लिया था, क्या ये वाले क्या देख रही हो, क्या सेल लगे हुए चप्पल देख रही हो, आगे चल के देखेंगे। मैंने कहा चलो ठीक है भाई आगे चल के देखेंगे। फ़ोन छीन लिया था हाथ से उसने। और यहीं पे बीच वाली सिस्टर की मिल गई थी फ्रेंड्स। तो यहाँ पे बस वो हंसी मजाक गप्पे शप्पे कर रही थी और उन्हें ये नहीं पता कि मैं उनकी वीडियो बना रही हूँ। <laughs> मतलब मेरी छोटी वाली बहन को तो पता था लेकिन उसकी फ्रेंड को नहीं पता। अगर वो वीडियो देखती होगी मेरी तो ज़रूर उसको दिख जाएगा कि हाँ जी ये दीदी ने क्या कर दिया। मतलब यूट्यूब पे हमें भी लेकर आ गई। यूट्यूब की दुनिया है, कोई भी आ सकता है, जैसे मैं आ गई वैसे सब आ सकते हैं यहाँ पे। तो रौनक बहुत अच्छी हो रही थी, चहल पहल हो रही थी। यहाँ पे हमने एक स्टॉल देखा यहाँ टॉप का। ऐसी टॉप्स ना ये इन्हीं लोगों के आ सकते हैं, मेरे तो दूर दूर तक नहीं आ सकती। ये शायद सेल लग रही थी, ढाई सौ या दो सौ रुपये की सेल थी टॉप की सारी। मतलब कोई भी एक एक ले लो, दो सौ रुपये की या ढाई सौ की थी। और इधर ही गोलगप्पे वाला था, मेरे तो नज़र ही नहीं हट रही थी उस गोलगप्पे वाले से। वो मेरे से मालूम करी बता कौन सा अच्छा लग रहा है। मैंने कहा चल भाग यहाँ से।
पहले मुझे कुछ खाने दे, फिर उसके बाद देखूँगी कि क्या करना है क्या नहीं। तो फाइनली यहाँ से इन्होंने ले ली थी अपनी टॉप जितनी इनको चाहिए थी। इनको क्या उसको चाहिए थी छोटी वाली। दिखाओ तो मम्मी का फ़ोटो दिखाओ।
तो मम्मी का क्यों फ़ोटो लिया?
नहीं फ़ोटो नहीं लिया।
इसका वज़न देख लो।
अरे
अच्छा वज़न देखना है क्या?
हाँ मुझे अपना वेट करना है।
अरे अल्लाह टूट गया। सेवेंटी प्लस है सेवेंटी
नहीं इसमें ज़्यादा नहीं आ रहा है।
ये है ना?
ए
सेवेंटी को ज़्यादा आ रहा है। कपड़े वपड़े उतार।
सेवेंटी।
सेवेंटी पॉइंट नाइन
हटियो भाई देखो।
तो इतनी होंगी ना।
ये है ना आपका मम्मी?
चल बंद कर।
बढ़ गया क्या?
चल अपना वज़न कर।
क्या कट गया?
है?
पहले से कट गया बढ़ गया?
ये है ना आपका मम्मी?
दो किलो बस।
फोर्टी टू मुझे मालूम था मेरा फोर्टी टू ही आएगा।
फोर्टी टू पॉइंट फाइव
हम्म मुझे मालूम था मेरा फोर्टी आएगा।
बोले क्या नाम है?
अब तीसरी तो
मैं ये देख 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 ये आपका मम्मी है ना?
बाबू इसको तो हटा दे।
आ, ये मेरी मम्मी है।
ये फिफ्टी के फिफ्टी के अराउंड है ये।
ये आपका मम्मी है ना?
अल्लाह।
फिफ्टी फोर है मेरा।
दस किलो ज़्यादा है मेरे से तो।
आप कितना है?
फोर्टी टू
फोर्टी टू ये सेवेंटी
मेरा फिफ्टी फोर है। इसका सही है।
वीडियो चल भी रही है।
ठीक तो है। हाइट तो मम्मी का शेप में आ गया।
मेरे को पता था मेरा साइज़ में
मेरा फिफ्टी फोर है। क्या जब अब नहीं जा रहा था।
गंदे गंदे पैर तो मत दिखा मेरे।
फ़िल्टर लगा लिया।
सिक्सटी एट अब आया है। सच में क्या इसमें कोई प्रॉब्लम है?
नहीं।
ये था मेरा weight 68 मैं इतनी ज़्यादा खुश थी, इतनी ज़्यादा कि मैं ना अपना चार किलो वेट मैंने अपना लूज़ कर लिया, लेकिन यार कर लिया।
क्या है मेरा? मैं मेरे को तो कपड़ा दे दे फिर मैं दे के आता हूँ।
कौन क्या भेज रहा है मेरे को?
कहाँ पे क्या भिजवा रहे हो? ऐसे हेलो कर दो।
अरे फ़ोन दिया उठा नहीं है ये।
अब तुम भी भैया ऐसे हेलो कर दो।
मैं?
अभी आप जो ये हॉस्पिटल वाली वीडियो देख रहे थे, यहाँ पे मेरी मम्मी जॉब करती है, नर्स स्टाफ है, सीनियर नर्स स्टाफ है यहाँ पे। तकरीबन मम्मा को 16 साल तो हो गए होंगे यहाँ पे जॉब करते करते। और बाहर आए हैं तो हमेशा की तरह या तो गोलगप्पे या चाउमीन या मोमोज़। मोमोज़ वाले भैया के मोमोज़ ख़त्म हो गए थे तो हमने कहा चलो गोलगप्पे ही खा लेते हैं। तो यहाँ पे हम गोलगप्पे खा रहे थे और वो जो बीच वाली मेरी बहन है उसको नहीं खाने थे। मैंने कहा तुझे नहीं खाने तो चल हमारी वीडियो बना ले, हम खा लेते हैं, कम से कम पता तो चले कि हाँ कुछ ठूसा था बाज़ार में जाके हमने। नर्स की बेटी है, डॉक्टर इतनी एडवाइस देती है कि बाहर का नहीं खाना, बाहर का नहीं खाना, लेकिन मुझे ऐसा लगता है सबसे ज़्यादा बाहर का मैं ही तो खाती हूँ। और यहाँ गोलगप्पे वाले भैया हम लोगों को जानते हैं क्योंकि मम्मी और बहनें आती रहती हैं अक्सर, तो उन्हें जान पहचान हो गई है। और इसी के बराबर में ही तो मम्मी का जहाँ जॉब करती है वो हॉस्पिटल है।
तो इसलिए और ज़्यादा जान पहचान है। तो मैं उसको कह रही थी बस ठीक है बन गई जितनी वीडियो बननी थी, अब गोलगप्पे खान दे आराम से। यहाँ घर आकर मैं दिखा रही थी कि उसने क्या टॉप ली अपने लिए। उसको ऑफिस जाना होता है ना, तो भाई ऑफिस जाने वालों के लिए तो डेली कुछ ना कुछ अलग-अलग कपड़े होने चाहिए। तो ये छोटी वाली बहन है ना, वो कॉमेडी करके दिखा रही थी कि अभी देखो ऐसे करते हैं ना, ऐसे ऐसे फैब्रिक दिखाते हैं, खोल कर दिखाते हैं आगे की चैन और पीछे की चैन। तो इसकी तीनों टॉप ना इतनी प्यारी लग रही थी, पतली सी तो है, उसके ऊपर तो सब अच्छा लगता है। हम जैसे मटल्लों को सोचना पड़ता है पहनने के लिए कि क्या पहने और क्या नहीं, अच्छा लगेगा कि नहीं लगेगा। और यहाँ देखो इसका <laughs> हाथ मार मार के दिखा रही है, अभी ये भी बताना कि ऐसे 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 ऐसे। उनका हाँ हाँ बिल्कुल जी बिल्कुल। और ये स्ट्रेच करके दिखा रही थी और कह रही है ऐसे दिखाते हैं ना, अभी मैं भी यूट्यूबर बन जाऊंगी। मैंने कहा जल्दी इंशाल्लाह बनो बनो, क्यों नहीं। और वो सब होने के बाद मैं आ गई थी घर पे, और घर से जब आई हूँ तो खाना लेकर ना आऊँ ऐसा तो हो नहीं सकता। और आज देखो मतलब बना हुआ तो लेकर आई आई और बने हुए के साथ कच्चा भी लेकर आई हूँ। <laughs> यहाँ पे ये नॉनवेज वगैरह था शायद और रोटियाँ थी, रियाज के लिए खाना था, मैं तो खाकर आई हुई थी घर से ही, उनके लिए लेकर आई थी खाना। और दिखा रही थी मैं खोल के कि ना पूरी तरी गिर गई थी। रोटियाँ तो मैंने फॉइल पेपर में लपेट रखी थी, लेकिन जो तरी थी ना वो गिर गई, शायद टेढ़ा वेढ़ा डब्बा हो गया ना इस वजह से। लेकिन ये तो काफ़ी अच्छे डिब्बे हैं, इससे ज़्यादा जल्दी से ना सब्ज़ी वगैरह नहीं निकलती। वो मेरे से ना बंद नहीं हो पाया था ठीक से, इसलिए वो गिर गई। यहाँ पे कच्ची सब्ज़ी देखो भाई क्या लेकर आई थी, बैंगन। आपने देखा होगा कि फ्रिज में जब मैं फ्रिज में खाना निकाल रही थी तो बैंगन और खीरे रखे हुए थे, तो मेरा ना बैंगन खाने का मन कर रहा था। मैंने कहा मम्मी मैं लेके जा रही हूँ, तो मम्मी कह रही सारे ले जा रहे हैं। मैंने कहा मेरे को अकेले को खाने हैं, इनको तो खाने नहीं होते, तो सारे को क्या करूँगी। तो बस मैं गिनती के छः सात बैंगन ले आई थी और दो खीरे लेकर आ गई थी। मैंने कहा मैं बना के खा लूँगी और इनको ना धो लूँगी। मम्मी तो धो के ही रखती हैं फ्रिज में, जैसे मैं हमेशा रखती हूँ, लेकिन फिर भी बस मैंने सोचा चलो धो देती हूँ, आदत है ना हमेशा की। और यहाँ ये पड़े थे बर्तन, रियाज ने खाना खाया होगा जो मैं लास्ट टाइम छोले चावल बना कर गई थी, तो वही कुकर शुक्कर रखे हुए हैं, इनको मुझे धोना धाना है। और मैंने कहा चलो ठीक है। और इधर ना फिर मुझे ना अचानक से भूख लगने लग गई थी, पता नहीं क्यों, मुझे खुद नहीं पता कि मुझे भूख क्यों लगी, लेकिन मैंने कहा चलो एक्स्ट्रा रोटी लेकर आई हूँ तो मैं खा लेती हूँ। और खीरा देखो मतलब इतना आलस आ रहा था कि छी कल भी नहीं छीला मैंने खीरे का, मैंने कहा ऐसे ही खा लेती हूँ। तो यहाँ पे मैं खाना खा रही थी अपने लिए उतार के खाना। उसके बाद ना नोनू की ना मुझे फीडर धोनी थी, बॉयल करने में तो ज़्यादा टाइम लग जाता है, जैसे मैं स्टीम करती हूँ तो मैंने कहा यार वो स्टीम करना तो छोड़ो, चलो मैं पानी गर्म करके गर्म पानी से धो देती हूँ, क्योंकि दूध होता है ना और दूध में मलाई वगैरह जो रहती है उसमें तेल से चिकनाई रहती है, इस वजह से ना मुझे नोनू की फीडर ना हर बार धोनी पड़ती है जब मेरे को उसको दूध देना पड़ता है।
तो मैंने कहा अब बॉयल तो नहीं कर रही, मैं ऐसे ही धो देती हूँ। तो गर्म पानी डाल के उसको अच्छे से हिला रही हूँ ताकि उसकी जो चिकनाई कोने कोने में कहीं भी होगी ना, वो निकल जाएगी। और एक साइड यहाँ पे इसका दूध भी गर्म हो गया था, उसी कटोरी में मैंने दूध गर्म करने रख दिया था ताकि जल्दी जल्दी काम मेरा निमट जाए। और फीडर में बस उसको दूध करके दूँगी और ना मैं दूध में ना उसको चीनी नहीं डाल के देती। जब से हम लोग मनाली घूमने गए थे ना, जब से मैंने उसको चीनी देना बंद कर दिया, क्योंकि एक टाइम होता है कि हमारे पास चीनी होती है और एक टाइम नहीं होता, फिर बच्चा बहुत ज़्यादा परेशान करता है। यहाँ चावल वगैरह मैंने भिगो के रख दिए थे, खाना बनाने की तैयारी कर रही थी, क्योंकि इनको ना रोटी वोटी नहीं खानी थी, कह रहे मेरे को रोटी नहीं खानी, मुझे चावल बना दे। मैंने कहा चलो ठीक है, मैं चावल बना देती हूँ। और कुकर ना इतना गंदा हो रहा था, इतना गंदा हो रहा था, इन्होंने ना शायद गर्म करे होंगे ना, तो गर्म करने के बाद गैस जला के भूल गए, तो वो नीचे से ना तली बिल्कुल जला दी। अब जला दी तो मुझे रगड़ रगड़ के तो धोना पड़ेगा, बिना रगड़ रगड़ के धोए मेरे से तो नहीं बनता खाना। मतलब उल्टा करके उसको अच्छे से घिसाई कर दूँगी कि किसी तरीके से वो काला काला कालस जो हो रहा है ना वो छूट जाए। और ये मेरे साथ हमेशा होता है। यहाँ पे बाल्टी का ढक्कन जो है ना वो थोड़ा सा छोटा है तो वो डिसबैलेंस हो जाता है। और यहाँ पे बस चावल के लिए सब कुछ रेडी हो चुका था और लास्ट में डाल रही थी नमक। नमक टेस्ट करा था मैंने तो कम लग रहा था, मैंने कहा चलो थोड़ा सा और डाल दिया जाए। और जो चावल भिगो के रखे थे बस वो चावल फिर इसमें ऐड कर देंगे। और फिर हमेशा की तरह मतलब आप मैंने ये चीज़ देखी है कि कुछ लोग ना मसाला भूनने के बाद चावल डालते हैं और फिर पानी डालते हैं, लेकिन हम लोगों के यहाँ पे ऐसा नहीं है। हम लोग पहले मसाला भूनने के बाद हम लोग पानी डालते हैं, फिर उस पानी को अच्छे से बॉयल होने देते हैं, उसके बाद हम लोग चावल डालते हैं इसमें।
मतलब मैं तो बचपन से ऐसी देखती आ रही हूँ, लेकिन अभी मैंने कहीं कहीं देखा है ऐसा। मसाले में चावल भूनते हैं, फिर पानी डालते हैं, लेकिन हमारे यहाँ नहीं होता है ऐसा, हमारे यहाँ तो ऐसे बनता है, लेकिन आपके यहाँ ऐसा होता है तो भी बताना और नहीं होता तो भी बताना। और यहाँ पे अपनी क्लीन कर ली थी मैंने अपनी पूरी किचन, बर्तन भांडे सब कुछ धो धा के रख दिए थे और वीडियो कर देते हैं यहीं पे हम एंड। बहुत लंबी मेरी वीडियो हो गई थी। हो गई थी या मैंने कर दी थी। <laughs> जो भी है तो अब मुझे दीजिए आप इजाज़त। मिलती हूँ आपसे मैं अपनी नेक्स्ट वीडियो में। जब तक के लिए दुआओं में याद रखना। बहुत सारा प्यार देना, लाइक कर देना वीडियो को, कमेंट्स दे देना, शेयर कर देना और जी अल्लाह हाफिज़।